दिखे एक वेक्टर का कोश्चन है क्या कोश्चन है समझेगा let A vector equal to alpha i plus j minus k b vector equal to 2i plus j minus alpha k e alpha greater than zero if the projection of a cross b on the vector this is 30 then alpha question अच्छा है और conceptual question है क्या बोला देखिचेगा कि a vector यह दिया हुआ alpha i plus j minus k b vector दिया है 2i plus j minus alpha k right alpha greater than 0 a cross b a cross b से आपको एक नया वेक्टर मिलेगा क्या मिलेगा आई जे के alpha 1 minus 1 2 1 minus alpha right तो यह हो जाएगा my i into minus alpha plus 1 j के साथ करोगे minus 2 plus alpha square plus k के साथ करोगे तो alpha minus 2 यह आ गया अब आपको यह बोला गया है कि एक रॉस भी का projection on the direction आप माइनस आई इसको कोई एक वैक्टर भी मान सकते हो कि direction में 30 तो इसका मतलब है आपको एक रॉस भी डॉट माइनस आई प्लस टू जे माइनस टू के बाई इसका मॉड वो थ्री हो जाएगा इक्वल टू लिखना चाहिए 30 प्रोजेक्शन क्या होता है यह ओन भी इसका मतलब एक रॉस भी जब आपको बोला जाए करने के लिए लिखा हुआ है और इसका डारेक्ट मल्टिप्लाइ करते हैं तो हम लिखते हैं माइनस वन यह त्री उदर चला जाएगा माइनस वन इंटू माइनस अल्फा प्लस वन प्लस TWO इंटू अल्फा स्क्वेम बाइनस टू माइनस टू माइनस टू माइनस टू माइनस टू ञें तो आपको मिल गया है माइनस ऑफा आपको यहां पर यह देखना है कि इसके आप फैक्टर बना है तो एक फैक्टर पॉजिटिव बनेगा एक निगेटिव इसलिए वहां पर दिया हुआ है कि अल्फा ग्रेटर रेंग जीरो तो क्या कर सकते हैं इसका मतला अलफा की एक वालू सेवन हो गई और अलफा की एक वालू माइनस थाटीन वाय टू हो गई तो निगेटिव कंसीडर नहीं करनी है । अलफा पूछा है तो अलफा इस सेवन इजा राइट आंसर झाल